नमस्कार जी मिरना में मीलू बताने जा रही हूं ये है मालचमी के साथ चमतकारी उपाए आज शाम जरूर करें दिवाली पर यहां बताई जा रहे हैं उपाई करेंगे तो आपके घर में लचमी का आगमर होगा और ये सबी उपाई पूरी आस्तो और विश्वास के साथ करेंगे तो शुफ फल जन्दी मिल सकते हैं दिवाली पर फिटकरी का एक टुकड़ा लेकर घर आएं और इसे घर के सबी कुनों से इसपश कराएं इसके बाद किसी चोहाई पर जाएं रुटतर दिशागियों ये टुकड़ा फेक दें घर लोटाएं और पीछे पलटकर ना देखें साथ ही ये उपाई गुप्त रूपसे करें दिपावली पर लच्मी मंते जाएं लच्मी जी को नए वस अरपेद करें खुश्बूदार अगर बत्ती जलाएं दिपावली की सुवें गण्ना खरीद कर घर लाएं और रात में लच्मी पूजा करते समय गण्ने की पूजा भी करें खर्चे अनेंते थो रहे हों तो रूप 14 यानि दिपावली की एक दिन पहले लाल चंदन गुलाव और रोली लाल कपड़े में बांदे और उनकी पूजा करें पूजा के बाद इस पोटरी को तिजोरी में रखें दिपावली की दाथ पूजा में नौ गुंती चक्री भी रखें पूजा के बाद यसे भी चक्र लाल कपड़े में बांद कर तिजोरी में रखें इस उपाई से घर में परक्कत रखती है हर माह मवस्या की शाम किसी जरूरत मन्द विकलान व्यक्ति को बोजन कराएं लजमी पूजा में पाँच साबुत सुपारी, काली हल्दी, पाँच कौडी भी रखें पूजा में रखने से पहले इन चीजों को गंगा जल से दो लें पूजा के बाद इने तिजोरी में रखें धनेवार मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें